हेलो वर्थ वेलकम टू मैं चैनल कैसे आप उमीद है आप सब लोग खेरियस से होंगे आज मैं आपको फ्रंट प्लैकिट बनाने का बहुत ही असान तरीका बताऊंगी गोल गले की कटिंग मैंने पहले ही कर ली थी अब मैं इसको सामने से मेजर्मेंट कर लूँगी जितनी करनी है तो सावन इंचिस पर मैं मार्क कर लूँगी विवर्थ ये तरीका बहुत असान है विगनर्स के लिए ये वीडियो बहुत ही यूसफुल रहेगी अब यहां पर मुझे कट लगाना है यह देखिए मैंने इसको कट लगा लिया है तो जितना हमें प्लैकिट हमने बनानी है उससे डबल कपड़ा मुझे लेना है और उससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा यह देखिए 7 इंचिस से थोड़ा सा ज्यादा लेके इसको डबल कर दूँगी मैं यह तक्रीवन 1.5 इंच की इसकी चुड़ाई है फोल्डिंग में और यह जो सिंगल में इसकी यह तक्रीवन 3 इंचिस के वराबर यह मैंने कपड़ा लिया है फोल्ड करके यह 1.5 इंचिस बनता है यह दुखिवर हाफ इंच हमारा स्लाई में डब जाएगा और 1 इंच की प खास बात यह है कि हमें यह दो पट्टियां नहीं कट करनी एक ही पट्टी से हम उपर की और अंदर की पट्टी त्यार कर लेंगे वर्जाप और से देखिए यह हमने लंबी पट्टी ले ली है सीधी तरफ से हमने इसको सीना शुरू करना है और पिर हम इसको ऊल्टा कर देंगे यहां से इस तरह से हमने सीधा पूरा दोनों तरफ से सी देना है और दर्मियान से जहां से इसका कट है वहाँ पे हम इसको सिलाई करने के बाद यहाँ पे एक कैंची से कट लगा देंगे यह देखिए इसको पुरा खोल के सी देना है यह देखिए वज़ एक ही पट्टी से हमारी दोनों प्लैकित उपर और नीचे की प्लैकित त्यार हो गई है और बहुत ही असानी के साथ इसमें आपको दो अलग अलग पट्टियां नहीं कट करनी पड़ेंगी एक ही लंबी पट्टी हम लेंगे और हमारी फ्लैकिट पूर्ट असानी से त्यार हो गई है अब मैं आपको ये आइरन करके दिखाती हूँ ये देखियो बज़ मैंने इसको आइरन कर लिया है और यहाँ पर दर्मियान से यहाँ से मैंने इसको कट भी लगा लिया था और इसको देखें इस तरह से जब मैंने इसको सीधा किया है तो ये बिल्कुल शही तरीके से बहुती नीज तरीके से पट्टी त्यार हुई है एक ही सिलाई में और एक ही पट्टी के साथ हम लाकिट त्यार कर सकते हैं और सेंटर से हमीं कट लगा देना है हलका सा इसके बाद चाहे तो आप इसके ओपर सिलाई लगा ले इस तरह इसको सीधा करके फ्रंट साइट पर सिलाई लगा ले या नीचे से तुरपाई कर ले और यहां से हम इसको पका करके सी लेंगे उमीट करते हूं वर्ज आपको यह मेरी वीडियो पसंद आई होगी और यह प्लैकिट लगाने का बहुत ही असान तरीका आपको समझ में आगे होगा अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकाउन को ज़रूर प्रेस कर लेजिए ताके मेरी आइनदा आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट में बताईए कि आपको मेरी यह व कर दो